गुड मॉर्निंग एवरीवन, जैसा कि आप सभी को पता है, जल्दी ही आपके अवसर ऐप पर सेट एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और उसी की तैयारी के लिए आज हम कक्षा-5 की गणित की पाठ्यपुस्तक से अध्याय 11 क्षेत्रफल और घेरा के अंतर्गत मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। ये देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, एक 40 मीटर लंबी तार से एक आयत बनानी है, यदि बनने वाली आयत की लंबाई 13 मीटर हो तो चौड़ाई क्या होगी। अब हमारे पास 40 मीटर लंबी एक तार है और उससे हमें एक आयत बनानी है, तो ये हम ऐसे करके इस प्रकार एक 40 मीटर लंबी तार से अपनी आयत बना लेते हैं और इसकी लंबाई 13 मीटर है। ये लंबाई है हमारी और ये कितनी है, 13 मीटर है। और चौड़ाई क्या होगी, अब ये चौड़ाई हमें पता करनी है। अब हमें यहाँ पर पता है कि जो हमने ये तार ली थी ये 40 मीटर लंबी तार है और उसी से हमारी आयत बनी है, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या है, एक ही तार है, यानी कि इसका ये परिमाप है। तो परिमाप हमें कितना दे रखा है, 40 मीटर दे रखा है और परिमाप का 40 हम इधर लिख लेते हैं, ये परिमाप है। परिमाप का आयत का परिमाप क्या होता है, 2 गुना लंबाई जमा चौड़ाई। क्या होता है, 2 गुना लंबाई जमा चौड़ाई। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 40 है और ये 2 यहाँ पर गुना में है, तो यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 40 भाग में 2, 40 भाग में 2 बराबर में है, यहाँ पर लंबाई कितनी है, 13 मीटर है, जमा चौड़ाई। यहाँ पर अगर हम 40 को 2 से भाग करते हैं तो हमारा उत्तर आता है 20 और ये 13 यहाँ पर जमा में है, देखिए यहाँ पर जमा में है तो यहाँ पर आकर क्या हो जाएगा, घटा में हो जाएगा, 20 घटा 13 बराबर में है चौड़ाई। तो यहाँ से हमें अपनी चौड़ाई 20 घटा 13 यानी कि 7 मीटर, ये क्या आ गई हमारी चौड़ाई आ गई। ये जो आयत की चौड़ाई है ये हमारी कितनी आ गई, 7 मीटर। तो विकल्प ख हमारा सही उत्तर है। यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे विकल्प ख पर। अब हम इस प्रश्न में अपने उत्तर की पड़ताल भी कर सकते हैं, जांच भी कर सकते हैं। कैसे, देखिए ये 13 मीटर है, ये भी 13 मीटर होगी, ये 7 मीटर है, ये भी 7 मीटर होगी, क्योंकि आयत में आमने सामने वाली भुजाएं बराबर होती हैं। तो अगर हम इन चारों को जोड़ते हैं तो हमारा 40 आना चाहिए। 7 जमा 7 14 होते हैं और 13 जमा 13 26 होते हैं। इनको हम जोड़कर देखते हैं, तो क्या आएगा? छः जमा चार दस, दस की जीरो हासिल एक, दो एक तीन और एक चार। ये देखिए हमारा चालीस मीटर आता है। तो इस प्रकार से हमारा हल किया गया सवाल बिल्कुल सही है। हम अपने उत्तर की पड़ताल भी कर सकते हैं। अपने टेस्ट से पहले आप कॉपी, पेंसिल या पेन लेकर ज़रूर बैठे ताकि आप अपने सवालों को कॉपी में हल करके देख सकें। अब अगला क्वेश्चन है, दी गई आकृति का परिमाप बताओ। यहाँ पर देखिए एक वर्ग की आकृति बनाई गई है और उसमें एक भुजा की लंबाई दी है 20 मीटर और वर्ग का परिमाप क्या होता है? चार गुना भुजा। हम भुजा जमा भुजा जमा भुजा जमा भुजा चार बार कर सकते हैं, लेकिन हम परिमाप का सीधा फॉर्मूला लगा देते हैं, तो सूत्र लगा देते हैं चार गुना भुजा। तो यहाँ पर हम भुजा की एक लंबाई, एक भुजा की लंबाई दे रखी है 20 मीटर। इसको ऐसे डायरेक्ट गुना करके भी निकाल सकते हैं, 20 चौके अस्सी, अस्सी मीटर हमारा उत्तर आता है। तो विकल्प ग हमारा सही उत्तर है 80 मीटर। इस पर टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक वर्ग की भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है। एक वर्ग की भुजा 10 सेंटीमीटर है, इसे 2 सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए अब ये 10 है, 10 में अगर हम 2 बढ़ा दें तो ये कितनी होगी? 12 सेंटीमीटर हो जाएगी। और फिर इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है बढ़ाने के बाद। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा गुना भुजा। तो हम यहाँ पर भुजा गुना भुजा का फॉर्मूला लगाकर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो 12 गुना 12 कितना होता है? 144 वर्ग सेंटीमीटर। क्या आएगा? 144 वर्ग सेंटीमीटर। तो विकल्प ग हमारा सही उत्तर है। ग पर हम टिक करेंगे। और फिर अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है एक आयत का परिमाप 5 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के परिमाप से 8 अधिक है। आयत का परिमाप क्या होगा? यहाँ पर हमें क्या करना है, पहले 5 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का परिमाप निकालना है। एक वर्ग है और उसकी एक भुजा है, एक वर्ग बना लेते हैं, इसकी एक भुजा है 5 सेंटीमीटर। इसका परिमाप क्या होगा? 4 गुना भुजा यानी कि 5, और यहाँ से आया 20, और आयत का परिमाप इससे 8 अधिक है। ये हमारे पास किसका है? वर्ग का परिमाप है। अब हम आयत का परिमाप निकालेंगे। आयत का परिमाप कितना होगा?
इससे आठ अधिक यानी कि बीस जमा आठ यानी कि अट्ठाईस सेंटीमीटर। आयत का परिमाप क्या है? तो यहाँ से हमारा कितना आया है? 28 सेंटीमीटर। विकल्प ग हमारा सही उत्तर है, 28 पर टिक करेंगे। और उसके बाद अगला प्रश्न है, एक आयताकार पार्क की लंबाई 10 मीटर और चौड़ाई 8 मीटर है। यदि रवि पार्क के चारों ओर चक्कर लगाता है तो वो कितनी दूरी तय करेगा? यहाँ पर देखिए, वो आयत के चारों ओर चक्कर लगाता है यानी कि परिमाप तय करेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आयताकार का परिमाप निकालते हैं। दो गुना लंबाई जमा चौड़ाई का फॉर्मूला लगा देंगे सीधा सीधा, और ये लंबाई है आठ मीटर, चौड़ाई है दो गुना लंबाई की जगह हम दस मीटर लिख देंगे, दस मीटर, और चौड़ाई की जगह हम आठ मीटर लिख देंगे। यहाँ पर देखिए, अब हम ब्रैकेट के अंदर 10 जमा आठ यानी कि 18 मीटर ऐसे हो जाएगा। यहाँ पर दो गुना अट्ठारह हो गया तो यहाँ पर 36 मीटर हमारा उत्तर आता है। और इस प्रकार 36 मीटर विकल्प में देखते हैं कहाँ पर है, विकल्प घ में है। ये हमारा सही उत्तर है, 36 पर हम सही का निशान लगा देंगे। और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। इस आकृति का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए ये आकृति दे रखी है, ये आकृति क्या है? आयत है, इसकी लंबाई पाँच इकाई है और चौड़ाई दो इकाई है। तो क्या करेंगे, लंबाई गुना चौड़ाई का फॉर्मूला लगाएंगे और लंबाई गुना चौड़ाई लिखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, दस वर्ग इकाई। क्या आएगा, दस वर्ग इकाई। इसका क्षेत्रफल कितना आएगा, दस वर्ग इकाई। विकल्प ग हमारा सही उत्तर है, ग पर टिक करेंगे। और उसके बाद अगला प्रश्न है, आकृति का परिमाप क्या होगा? ये देखिए, ये आकृति दे रखी है जिसकी भुजा एक आठ मीटर है और ये किस कैसी आकृति है, एक वर्ग है। वर्ग का परिमाप क्या होता है, चार गुना भुजा, यानी कि भुजा की जगह हम क्या लिखेंगे, आठ मीटर। चार गुना भुजा चार गुना आठ मीटर यानी कि बत्तीस मीटर। यहाँ पर देखिए हमारा उत्तर है बत्तीस मीटर, तो विकल्प ग हमारा सही उत्तर है, ग पर टिक करेंगे। और उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक कागज का टुकड़ा जिसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर और चौड़ाई 9 सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो देखिए एक कागज का टुकड़ा है, इसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर और चौड़ाई 9 सेंटीमीटर है, तो ये हमारा आयत बन गया जिसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर और चौड़ाई 9 सेंटीमीटर है। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, लंबाई गुना चौड़ाई, तो यहाँ से क्या आएगा, चौदह निमा एक सौ बीस वर्ग सेंटीमीटर। विकल्प क हमारा सही उत्तर है, क पर टिक करेंगे। और उसके बाद अगला प्रश्न, क्या हम किसी रस्सी के द्वारा आकृति का परिमाप निकाल सकते हैं? हाँ, बिल्कुल निकाल सकते हैं। क पर टिक करेंगे, हाँ। और उसके बाद वर्ग का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाता है? तो आप बताएं कि वर्ग का क्षेत्रफल कैसा निकाल, कैसे निकाला जाता है, इसका वर्ग के क्षेत्रफल का क्या फॉर्मूला होता है। ये आपका आज का होमवर्क है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है। आज के लिए इतना ही। मुझे कमेंट बॉक्स में वर्ग का क्षेत्रफल ज़रूर लिखकर बताएं और अच्छे से अपने SAT exam की तैयारी करें। Thank you, bye.